नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel great person में। जी तो दोस्तों, आपको आज बता रहे हैं कहानी एक पड़ोसी देश के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये पड़ोसी देश है pakistan। ये अपनी बाहर के दुश्मनों को तो मुंह तोड़ जवाब देता है, मगर अपने अंदर के दुश्मनों से अभी तक ये लड़ न सका। इनके अपने ही अंदर के देशद्रोहियों ने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। जी हाँ दोस्तों, ये कहानी है ब्यूरोक्रेसी की। कराची कोरंगी टाउन के ब्यूरोक्रेट के घर पर जब रेड पड़ा तो वहाँ से क्या बरामद हुआ ये जानकर आप दंग रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, 10 करोड़ डॉलर और 20 करोड़ pakistani रुपए और इसके साथ साथ 500 तोला सोना, जिस शख्स की वीडियो आपके सामने तस्वीर आपके स्क्रीन पे दिखाई जा रही है, इसी डिप्टी कमिश्नर के घर पे जब छापा पड़ा तो वहाँ से 500 तोला सोना और 20 करोड़ pakistani रुपीस, 10 करोड़ डॉलर, pakistan के कर्जों की तकरीबन चौथाई हिस्सा हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, जी तो दोस्तों यहाँ पे स्टॉप नहीं होता। इसके साथ साथ करोड़ों रुपए की मालियत के शराब जो कि pakistan में मना है, हराम करार दिया गया है, एक police officer के घर से बरामद होता है। करोड़ों के हिसाब से रुपए और डॉलर के हिसाब। तो ये ब्यूरोक्रेसी ही की वजह से मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। इस देश ने जब अपनी बैरूनी ममालिक से सुलह करके अंदरूनी दुश्मनों से लड़ना शुरू किया, उस दिन ये देश अपनी तरक्की की राह पर चल पड़ेगा, वरना इसका हल कभी भी नहीं निकल सकता। क्योंकि जिन देशद्रोहियों की वजह से pakistan तरक्की नहीं कर रहा है, बाहर के लड़ने से उन पर कोई असर नहीं पड़ रहा है, बल्कि वो और मजबूत होते जा रहे हैं। उनको अभी और खाने को मिल रहा है। हमारे जो पड़ोसी मुल्क हैं उनको चाहिए कि वो अपने अंदरूनी दुश्मनों से लड़ें और उनका ख़ात्मा करें, ताकि इस तरह के मासूमाना शक्ल जो कि करोड़ों के हिसाब से रुपए तो जमा कर लेते हैं, मगर शक्ल
ताकि इन जैसे लोगों के शक्ल अवाम के सामने असली चेहरों के साथ आ सकें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।